नमस्कार। अगर आपकी दोस्ती में ये बातें नजर आने लगे, ये बातें आ जाए, तो तुरंत अपनी दोस्ती को ब्रेकअप कर देना, अपनी दोस्ती को खत्म कर देना। आपकी दोस्ती अच्छी चल रही है, आप किसी के साथ तो बहुत ही अच्छे फ्रेंड हैं और काफ़ी टाइम से है, लेकिन अगर बीच बीच में ये बातें आने लग जाए, आपको ऐसे लगने लग जाए कि यार दोस्त में ऐसी बातें आ गई है, तो अपनी दोस्ती वहीं ख़त्म कर देना। बिना उससे व्यवहार बिगाड़े अपनी दोस्ती कम कर देना। पहले जैसी दोस्ती मत रखना, वरना आपका विश्वास टूट सकता है और आपकी दोस्ती में आपको धक्का लग सकता है। इसलिए अगर आपकी दोस्ती में ये बातें आने लग जाए तो दोस्त से दूर रहना ही बेहतर है। एक तरफा दोस्ती, आपको लगता है कि यार पहले हम आराम से रहते थे, पहले हमारी खूब अच्छी बॉन्डिंग थी और बहुत अच्छी दोस्ती थी, लेकिन अब अगर आपको लगता है कि यार मैं एक तरफा दोस्ती निभा रहा हूँ, सामने वाला मुझे दोस्त नहीं समझ रहा है, सामने वाला मुझे इतनी वैल्यू नहीं दे रहा है, इतनी तवज्जो नहीं दे रहा है, मेरी एक तरफा दोस्ती होगी। एक तरफा दोस्ती हो या एक तरफा प्यार हो, one side love one side friendship, अगर ये है ना तो उसको वहीं स्टॉप कर देना। सामने वालों को बिना जताए हुए आप भी स्टॉप कर देना, वरना एक तरफा दोस्ती में आपको नुकसान होगा। दोस्त का नेगेटिव हो जाना, अगर आपका दोस्त बात बात में नेगेटिव बातें करता हो, बात बात में एक मतलब आपके विचारों का सम्मान नहीं करता हो, बात बात में आपकी मतलब आपकी बातों को टोकता हो, तो भी आप अपने दोस्त से अलग रहे, अपना अपने दोस्त से अलग हो जाना, दोस्ती कम कर देना। क्योंकि अगर आप नेगेटिव दोस्त के साथ में रहोगे ना तो आपका माइंडसेट भी नेगेटिव हो जाएगा। कहते हैं ना कि जो इंसान जिसके साथ जैसा रहता है ना, उसका माइंडसेट भी वैसा हो जाता है। इसलिए आपको लगे कि यार दोस्त नेगेटिव बातें करता है, दोस्त की थिंकिंग अलग हो चुकी, तो अपनी दोस्ती कम कर देना। जब दोस्ती के बीच में मतलब का रिश्ता आ जाए, वैसे तो कहते हैं हर इंसान अपने मतलब के लिए जीता है, लेकिन दोस्ती में मतलब के लिए जीना नहीं होता है। अगर आपको लगता है कि दोस्त अपने मतलब के लिए आपका इस्तेमाल करने लग गया, पहले नहीं करता था, अब आपको अपने मतलब के लिए इस्तेमाल करने लग गया, तो आप अपनी दोस्ती कम कर लें। क्योंकि जो इंसान मतलब के लिए किसी का यूज़ करता है ना, वो किसी का नहीं होता है। वह अपना मतलब निकलता है और अपने काम पे चला जाता है और आपको बीच में छोड़ जाता है। इसलिए अगर आपको लगे कि यार मेरा दोस्त पहले मेरे पे जान छिड़कता था, पहले मेरे लिए हर जगह खड़ा होता था, लेकिन अब मेरे साथ मेरी वैल्यू को देखकर, मेरे पैसे को देखकर सिर्फ मतलब के लिए मेरे साथ में खड़ा है ना, तो आप उस दोस्त से दोस्ती कम कर देना, अपनी दोस्ती वहीं स्टॉप कर देना।
भरोसा, अगर आपको अपने दोस्त पर भरोसा नहीं है और आपका दोस्त आपके ऊपर भरोसा नहीं करता है, पहले करता था अब नहीं करता है, भरोसे की कमी हो गई है आप दोनों के बीच में, तो ऐसी दोस्ती को भी स्टॉप कर देना, ऐसी दोस्ती को भी आगे मत बढ़ाना। क्योंकि जिस दोस्ती में भरोसा ना हो, जिस दोस्ती में विश्वास ना हो, वह दोस्ती आगे नहीं बढ़ सकती, वह दोस्ती वही खत्म हो जाती है। इसलिए जब भी आपको लगे कि यार दोस्तों के बीच में भरोसा नहीं है, तो वह दोस्ती स्टॉप कर दे। स्वार्थ, आपको लगे कि यार आपके दोस्तों के बीच में स्वार्थ पैदा हो गया है, दोस्ती में स्वार्थ नहीं होना चाहिए। आपको लगे कि यार दोस्त पहले ठीक था और अब अपने छोटी छोटी बात पर अपना स्वार्थ सिद्ध करने लगा है, अगर ऐसा लगे आपको तो ये दोस्ती स्टॉप कर देना। तो ये कुछ बातें हैं, अगर आपके दोस्त में कुछ ऐसी बातें लगे तो उसी वक्त अपनी दोस्ती स्टॉप कर लेना, दोस्ती कम कर लेना, वरना आपको कभी ना कभी नुकसान दे जाएगी ये दोस्ती।